कहना कितना भी आसान हो कि मुश्किल समय में धैर्य बनाए रखना ज़रूरी है, हौसला बनाए रखना ज़रूरी है, किंतु यह उतना आसान नहीं होता, क्योंकि यह वही जान सकता है जो कि मुश्किल वक्त से निकल रहा होता है। दूसरों के लिए हमारी समस्याओं का रूप कैसा भी हो, उसकी स्थिति को झेल पाना कितना दुष्कर होता है, वह व्यक्ति ही समझ सकता है। तो मुश्किल वक्त में धैर्य बनाए रखने के लिए कुछ बातों का अवश्य ध्यान रखें। मौन रहना बहुत सी बातों का समाधान होता है, क्योंकि जब अपनी परेशानियों के समय हम ज़्यादा बोलते हैं, उतना ही समस्याओं को समझने में कम समय लगा पाते हैं। मौन रहने से एक अद्भुत शक्ति हम जो हमारे भीतर छुपी होती है, जो एकाग्रचित होकर मस्तिष्क को परेशानियों को हर दृष्टिकोण से समझने का अवसर देती है। बातों का सॉल्यूशन तभी निकलता है जब हम लोगों से कुछ देर के लिए भीड़ से अलग होकर सोचते हैं। भीड़ में बातों से आधे अधूरे समाधान मिलते हैं, जो हमारे मस्तिष्क को और भी अधिक उलझा देते हैं। जब परेशानियाँ सामने आए, परेशानियों से होने वाली समस्याओं का विकटतम, के विकटतम रूप, क्योंकि जब हर किसी चीज़ के, के क्लाइमेक्स तक हम जाकर सोचते हैं तो हमारा उस विषय से भय चला जाता है, अंततः खत्म हो जाता है और हम किसी भी तरह की परेशानियों के सामने डट कर खड़ा होने का साहस कर पाते हैं। समय कितना भी मुश्किल हो, हमें अपनी दिनचर्या सहज और सरल रखनी चाहिए। कितना भी मुश्किल समय हो, खाली बैठकर लगातार सोचने से समाधान कभी नहीं मिल पाता और हम विचारों में उलझते चले जाते हैं। अतः यदि आप एकांत में बैठे हैं तो परेशानियों को दूर करने के लिए सकारात्मक और शांति से सोचने का प्रयास करें। काम करते हुए भी अकेले रहकर अपनी समस्याओं के समाधान आसानी से पा सकते हैं।